वाहिगुर जी का खाल सा वाहिगुर जी की फते गुरु प्यारी साथ संगर जीओ हर महिने अपने एक अलग टॉपिक दोपर विचार कर दे हां गुर्बाणी दे विच्चों इते हास दे विच्चों गुरु साहबानाने सानू कई मैसेज दिते हन कई तरीके देना तरम दिवी जरूरत है राज नितिक पाखवी जरूरी है तो एनना दोना दे सबंद दे विच एनना दोना चीजानों जोड के जड़ा कंसेप्ट साथे समने रख्या गुरु साहब ने उसनों असी कहन दे हां मीरी अते पीरी दा कंसेप्ट प्रशना दे जवाब दे लई साड़े कोल दो विद्वान दो ग्यानी सिंह साड़े कोल जुडे हन साड़े कोल पहुंचे हन जो के हैड़ प्रीस्टत का तो गुर्भ कर्दवार साहिब Eh शे सूजवान दो उनना दे अगे साड़े कुछ सवाल हन जोके संगत दे विच्चान साड़े तक पहुंचे हन तो सब तो पहला सवाल जेडा है मेरी पीरी दे जड़ा है उने अकाल थक साहभी मनाया गया देश रे अलाग अलाग जगामा देविच मनाया किया तो सब्दो पहला सानू इस शब्दान दे अर्थ दे बारी जड़ी है तुसी जानकरी देव कुलदीप सिंग जी झाज देविच पीरी जानकरी अगों बड़ाश देवारा जानकरी जी थे खुड़ा खुड़ा ओझाइडड़ा देवारे जी स्च्टीप प्रणति अट्यू घृट बाट बाट है टानवाद है तेना चीज नू संता देनाल को जी विचार सांजे करन दा मवका नसीब उन्दा है समो कर दोरा परबंद कमेट की दा तानवाद है कि ना दे सहे जोग देनाल दे सारे प्रोग्राम जडेने और कम्पलीट उन्देने सो मेरी पीरी दा जड़ा सिदा अंत सादुगरा ने साधी चोड़ी दे विच पाया है इन अर्थ बहुत विशाल ने थोड़े जे लफजां दे ज़े कर आप जढना हुए इन दे जड़ा एक्चुल मेनिंग वर्ड मेनिंग ज़े कर आप करना हुए 拿इता, मेरी ते पेरी, तोनों शब्द जड़ेने के फारसी पाशादे विचुवयili अच्छ वरतया जानदा है ते उसमीर तो मीरी लफध यूज़गी ता गया पीर लफध नवच वेच यूज़गी उसकी ता जानदा है ते उतों पीरी शब्द लेया गया इना दोना दे मतलब है, इना दोना दे मीनिंग अलाग अलागने, पामे के पाशा एक ही है, पर मीनिंग दोना दे अलागने, मीर दा लफज जड़ा मीनिंग है, वो बादशा होंदा है, बादशा होंदा है, ताकत होंदा है, पीर दा जड़ा अर्थ है, वो एक आत्मिक जीव जड़न दे नाल जुड़ी होई सक्षियत. जड़ों आपा बाणी नू पढ़ देयां, बाणी दे वेच भी साथकुरा ने इनना दोना शबदानू यूज कीता है. जड़ों रबदी गाल कर देने साथकुरू जी उथे रब नू ही, परमात्मा नू ही, अकाल पुर्ख नू ही, मीर भी कहिंदेने, ते पीर भी कहिंदेने, मीरा, दानना, देल, सोच, उथे मीरा लफज जड़ाए, उप परमात्मा वास्ते साथकुरू जी उज कर दे पाएने प्रमातमा नो ही बादशा आल पावरफुल मानके हो थे मीर केंदे पहिने ते पीर लखज भी बानी दे विचे साथ गुराने को समालक प्रमातमा वास्ते ही यूज कीता है तो उन जदो आप आप इतहास दे नाल जोड़ते हैं इना दोना लखजा नो जो हर्गो बिंसा महराजी ने एक कंसेप्ट साड़ी चोड़ी दे विच पाया ते फिर एक दोना लखजां दे पारसी दे विचो आउन करके अर्थ बड़े विशाल हो जादे ने क्योंके मेरी दा सबान दे जड़ाए उट टाकत दे नाल है पीरी दा सबान दे जड़ाए उट आतमीक जीवन देना लख धरम देना जिमें क्या लखजांतें है हर एक इनसान दे जीवन नो सुमेलता परदान कर देने है एक सारता परदान कर देना बैलन्स लाइफ दा कंसेप्ट जड़ेना उस साथी जिंदगी दिविच दिन देने साथ क्योंकि जेकर मीरी ता है पीरी नहीं है लाइफ जड़ी है उँ अन बैलन्स हो जाएगा जेकर ली पीरी है मीरी नहीं है ताम ही लाइफ जड़ी है उँ अन बैलन्स ही रहे कि बैलन्स कदे भी उदा बन नहीं पाएगा सो साथगुरा ने हर एक इंसान दी जिंदगी नू बैलन्स करन वास्ते एक सारता देन वास्ते एक दोन्नों लफज सिदान तेक रूप देवेचे साड़ी चोली देवेच पाद देवेचे जहां एदा कहा लगिए दोनों एजड़े ने ओठीक होन नदीदी एक खासियत है ताहिं आपा नदीदो नदी कहांगे जेकर ओदोना किनारें देवेच वहन दी पईजाए सो इता कहलेए कि साड़ा जीवन एक नदीदी तरह है ए मीरी ते पीरी एदोनों इस नदीदे किनारे ने जेकर एक किनारा हुवे एक ना हुवे ओ नदी अखवाई नहीं सागती ओ नदी नू आपा नदी कहा ही नहीं सागती ओ पानी जड़ा ना आसे पासे चारे पासे खिलर जाएगर नदी दा रूपतार नहीं कर सागती सो गुरू साब ने मेरी ते पीरी सानू इसे दाहांद दे के साथी जिन्दगी नो एक लाइन ते वेच ले आगे खड़ा कर दिता, तांके हर एक इनसान नो अपने जिन्दगी ते वेच अपनी लाइफ दे वेच अडॉप्ट कर सागता है, जेडा भी करेगा, उदे जीवन दे वेच ऐसे जो है कि उन्हों असलियत दा पता लगेगा ते जे इसकोस कर लो कि सारी दुनिया गुरु हार गोपन साइव जी ते एस सिदाथ नो अपना लवे किसे दे उते युल्म करन दी कदे वास्ते वी तो आनो आगया नहीं दाएगा समझ लाग जाएगी कि प्रमात्मा दे पैदा कीते हुए जीवां जी राबने मेनु ताकत दिती है मीरी दिती है तो इस मीरी दी मैं ठीक टांग देनाल बरतो करनी है और देखो इस दोना शब्द अनो गुरु साब ने पड़ी डिटेल देना बानी दे वेच भी एक्स्प्लेंड कीता है जदों साथ कुरां दा बचन अपम पड़ देना कि साब सुखाली वुठिया ए हुआ हुआ हले मीराज जीओ तो हले मीराज दा जीड़ा कंसेप्ट है एक ऐसा राज जिते सारी आपने जीवन देवेच अडाप्ट कर लगा जीड़े कोल भी ताकत है अपां राजनिक्त के तारते का लिए प्लिटिकल तारते जड़े जड़े अज हाइस पोस्ट देवते वैठे हुए ने जे कर वो इस सिदान समझ लें ते हर एक देश दी जड़ी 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 भी कोल जेकर पिल्टिकल तारते बैठे हुए लोग ँड़े ने इस मीरी पीरी दे सिदान थे जड़े जड़े तो साथगूरा ने ने दुटनों डूनों शबद ने साथे जिद़्िजय इन करके पाय तांके साथ ही जिंद्गी किजडिय वो बैलनस हो सके इस मीरी ः थे प कि अपने आत्म के जीवन उच्चा चुकना है, उथे जेकर तेरे सामने किसे वे उत्ते जुल्म होंदा है, ते तेरा फर्ज बनदा है कि हाथ देवेच शस्तर पकड़के उस जुल्म होंदा मुकावला सामने मैदाने जांके जांके करें. तो इस सुमेलता साथ गुराने, इस सिदा आत दे रहा ही, साथे जीवन देवेचा सामने सौंपी है, फिर मैं रिपीट कर देया, एदुनों शबद फार्सी पाशा देवेचा आएने, मीर ते पीर, इना तो है मीरी ते पीरी लफज बन देने, मीरी दा मतलब ताकत कह लगे, पावे ओराजसी ताकतों वे, पावे उस सरीर क ताकतों वे, किसे तरा देवी ताकतों ते पीरी दा पाव आत्मिक जीवन दे नाल जुड़या होया इनसान, पीर लफज गुरु वास्ते भी बानी चा आया है, पीर लफज परमात्मा वास्ते भी आया है, पीर लफज उस इ किस तरीक्ट तरीक नाल की मीरी कि सब्सक्राइब नारीग से ने सपीरुचल है नूच लाइफ यह दोनों चीजेशां जिके समझ वेचाँ जाजनते सारी दुनिया दा जेड़ा है और दुनिया जेडी है बहुत वर द्यूरी के नाल चल सकती है पर जदू सी विख दे हां भै तो सब तुम पहला हुंदी है पगती या संत बोड़ी किस गुरु साहब तो शुरू हुंदा है टे पीरी दा जड़ा है किसे योगदान है घंञीयो नियो गेकी जए निंठार योग जी जीमी स्टकार योगवीर जी ने मीरी थे पीरी दी बहुत सोने त्रीके देनर व्याख्या करके दस्याए के मीरी दा संबान्द राजनीती देनार ते पीरी दा संबान्द तर्म देनार अधेहातमकता देनार और अधेहातमकता दी जड़ी गाल है वो गुरु नानक देव जी महराज जी तो इस शुरू हो जान्दी है क्योंकि ज सब कल उदरी एक नाम तर्म परगट सगल हर पवन मैं जन नानक गुर्पार ब्राम ते गुरु नानक देवजी महराज जदो परगट होए ने उनना ने सब तो पहला मारिया सिखा जगत विच नानक निर्मल बंथ चलाया निर्मल पंथ दी तर्म दी अरमता कीती ते तर्म ते पीरी समझो इक कोई गाल है गुरु नानक देवजी महराज ने पीरी दी गाल कीती ते जदो आपा पाई गुर्दास जी दिया वारां पढ़ दें उथे पाई गुर्दास हैं ते गुरु नानक देवजी नो जदो मुसल मान का जी हाजी मिलेते हुनना ने पीर कह के इसंबोदन की ता सी जाहर पीर जगत गुर बाबा सो पीरी दी शुर्वात कह गुरु-nank देख जी को जीटो हई पर हाला कि जदो आप आप इतिहास नो पढ़ देया ते मीरी दी शरुवात भी गुरु नानक सहीब दे समय तो ही हो जाँदी है पर उनू परताख रूप दे विच गुरु नानक सहीब तो मीरी ते पीरी ओ दो शब्द सिख्खी दे विच परचलत होए शरुवात होई पर एना दोवा चीजां दी शरुवात बेसिकली जड़ी सिख्खी दे विच गुरु नानक सहीब जी तो शुरुव होई है क्योंकि पीरी की तरम तर्म दे विच दया निमर्ता मिठा बोलना निव के चलना ये सारे गवाई पर दा तरम अगया है अपा जिने भी आजता का संसारदा इतिहास वेख लई है जिते तरमते राजनिती वक्री होई है उते जुलम होया है गुरु सहभ ने जड़ा एक कंसेप्ट ताके राजनिती भी होवे शक्ती भी होवे पर उशक्ती दी जड़ी अगवाई है उप पगती करें जे पगती ते शक्ती दों में जीवन दे वेचे नहीं थे फिर जीवन अधूराय शक्ती तो बिणावी जीवन अधूराय पगती तो बिनावी जीवन पर उ पगती उना दे जीवन दे विच नई सी। उदे नण होया कि जेड़े ते केवल पीरी वाड़े पासे चाल रहे सान, पगती दी गाल कर दे सान, वो बिलकुल कायर हो चुके सी। ते वो समाज नू भी अगे से तरह दी सिख्या दे रहे सान, जिस करके समाज दे विच भ आत ओ जुल्म कर रहे सी, जिस करके गुरू सही नू केना भी प्याके राजे शीम, कदम, कुते, जाए, जगाजन, बैठे, सुते, चाकर, नहन दा, पाए, नकाओ, रात, पेत, कुते ओ चाट जाओ, कारण की सी कि ओ ना दे कुड ताकत बड़ी सी पर जीवन दे विच इमा बाबा फरीद सहीव दे बचन, फरीदा बुरेदा पला कर गुसा मानना हंडाए, उते नहीं किया गया कि सिद्धी तुसी बास जे किसे नेक कोई बोल बोल दिता थे, को दे नड़ो से वक्त चा गड़ा कर लग जाओ, पीरीदा मतलब है, सैन शीलता साड़े जीवन दे वि फरीदा बुरेदा पला कर गुसा मानना हंडाए, जहां फिर बाबा फरीद जी दे बचन हन के, फरीदा जो ते मारन मुकिया ते ना ना मारे कुम अपन डे कर जाईये, पैर ते ना दे चुम ए निमरता सकौन वाले बचन हन, क्योंकि बहुत गला ऐसिया हुं दिया ने, जे अगले गुरु सहबान चाल दे हाना, पर सारे मसले ताकत देना हाल नहीं हुंदे, बलके कई वारों ताकत दी गल्त वर्तों चीजानों वगाड़ देंदी हैं, जिस करके गुरु सहब ने पहले नमबर ते मिठत नीवी नान का गुण चंग आईया ता दी गाल की ती, निम सब तो पहले नमबर ते राक के उपदेश देंदे हैं, आपा गुरु हार गोविन सहब दा जीवन भी वेखी है, जिना मीरी ते पीरी नो इकठेया कीता, पाई गुर्दास सहब ने वारे भी किने प्यारे बचन कहें ने के दाल पंजन गुर सूर मावाड जो दा बो बड़े योदे ने सूर में पर पाही गुर्दास सहब के दे परकारी भी बड़े अपआई ट आसवी पड़िए गुरु हार गोविन सहब दे जीवन दियां कि या प्यारिया प्यारिया साख इना मिड़ दियाने कि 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 दिरे कशिमीर च माता चेते कर दी थे गुरु सथे करना जिनी देर तक गुरु हर्गोविन सहीप चरण नहीं पांदे यूप परफकारी कोम लेहर देवाले गुरु हर्गोविन सहीप ओथे भी गए सो अला हर्गोविन सहीप ने मी ठीक है मेरी दी शैस्टर दी क्योंकि समाहलाग ऐसे बढ़ गए सनके शेश्टर तो बिना गाल नहीं सी चाल रही पर ओथे भी पहले नंबर ते पीरी नू सामने राख के चले एसे तरह अपां गुरु गोविन सिंग महाराज सचे पाच्छा दा जीवन भी वेखी है पहले नंबर ते पगती दी गाल है और अंग जेव नू गुरु सहीव नहीं क पीरी दी शरवात हों दी है अगे पढ़ा दर पढ़ा उस पीरी दा तरमदा गुरु सहीव ने देशां पर देशां दे विच परचार भी कीता पर जिते जिते पीरी दे रस्ते चो को जालमा ने रुकावट पाउंड दी कोशिश की ती ओधे फिर गुरु सहीव ने क्या तो कि जोलम करनवाड़ा जड़ा जालम है ओ प्यार वाड़ी पाशा नू नहीं समझ रहा हुण ही ले वसीले खतम होगे ने हुण सानू शम्शीर तलवार चुकनी पैणी है सो पीरी दी गाल आपाई कैसकने गुरु नानक देव जी महराज ने ही सब तो पहले नंबर ते तरमदा होका संसार नू समाज नू दिता है बहुत वदिया जी बहुत सोने विचार और बड़ी वदिया शब्दा जी दे नाल उदारण देंदे आयां तुसे गाले स्पस्ट कीती बही पीरी गुरु नानक साहिब जी तो शुरू हो गई पर ऐसा नहीं है बही चे में पाश्चा जी दे वेचे जड़ा है ओ पीरी वा तय मीरी वी जीड़ी है कि ऐसी वेक सक्दे याँः गुरु नानक साहिब जे शूरूत तों ही या गुरु नानक साहिब जेघ्जदे समेत ही साननौ कुछ चल और पीरी दिया वी मिल धीror हूट पीरी दे नाल मीरी दियावी मिल देय जीमें बाबर हो जापर कह दिन दे ने और इस सबंदे वेच एक राइटर होया है धीमी सदीधा ही जादू-नाद सरकार उन लिखदा है गुरु नानक्साहिब जीदी । फकीरी दा शीतल सुमा फोजी छाउनी दे मारह उधल बिच सुक गया पाव बेज़दों ए फौज वाला काम शुरू होया ते फिर जेड़ी है वो पीरी जेड़ी है वो रुक गई सिर्फ मीरी अगे वदी पर असी वेख दिया मीरी जेड़ी है वो शुरू तो भी सानुच अलका मिल दिया हन तो इस बारे तुसी यानि कुलदीप सिंग जी तुस कि इस तरहा हुआ गुरूनानक साहब महराज तो पीरी गुरु कार देना लुड़ी है पीरी तो पाव पगती का लिया है वह त एदा पाव एड़ी नहीं के जेगुरूनानक साहब महराज पीरी दा होका दिन देने हर इक इनसान नो जग्द जलंदे नो उस अकाल को मैंदे विचों सान। चलका मिलनगी हैं कि 맞ुछा है dur RAMמלा अप्रॉ कोंछा है, कि अवखरी गाला है कि अमली तौरठे टौरठे प्रैक्टिकल तौरठे गुडुल हारकों बिक्षवं विरी टीन हें this areas ayam the practical विच्छार हम उत्त॑रठे गृर्णिंत आ हतना है बचना पर पढ़ देयां गुरुनानक साहर देयां पाई गुर्दास देयां वारां दे विच्छों पढ़ देयां राजे शी मुकद्दम कुते जाए जगाएन बैठे सुते चाकर नहंदा पाएन काओ राप्त पित कुते हो चाट जाओ गुरुनानक साहब ने अपने पंत दी शुरुवात की ती गुरुनानक साहब दा टाइम जा उस तो थोड़ा पहिला समय बाद जदो देयां आम लोकां दा हाल है ही बहुत माड़ा सी जड़े राजे ने जिनना दे कोल ताकत सी जड़े मीर सी ओता आम लोकां दे जुल्म कर दे पहिने जड़े होए ने उस सिर्फ अपने तर्म कमाउड नों ही सब कुछ समझे के बैठे सी जस तरह बाबर जदों हमला कर दा है लिए जड़े उथे तर्म देनार सबंदत लोक सी या पीर सी उनना नों पता लगता है के बाबर फाउज लाया के यारे उनना ने गोंपी किया के जी आंदा है ते आनों तो असी मंतर पड़ा के सारी फाउज अनी हो जानी है साटा बिगड़ना ही पुज नहीं और होया कि कोई बाबर ने बड़ी कतलोगारत कीती तो आम लोकां दी हालत बड़ी माड़ी सी तर्म दे ठेकेदार सी उनना ने मी लोकां दी रहनुमारी साइटांग देनाल कीती ही नहीं जिथे उत तर्म देनाल जुड़े होय सी उनना दा जड़ा मेन परपस हो आपनी जिंदगी नू अगनाली जीवन दा पाव एथे के जड़े गदी ते बिराजमाने, जनना दे कोड़ ताकत है, उनना दी खुशा मद करें. काजी होई रिश्वती बड़ी लेके हाग ते बवाई तरमदा आगू है वो और उदे जीवन दे वेचे गरावट की आगई है कि वो रिश्वत लेके ते जड़ा खैंसला उननों चेंज कर दिन दा है, जड़ा इनोसेंट उननों सजा मिल जान दी है, ते जड़ा जुल्म करन वाला जड़ा दोशी है, वो बरी होजाता है, तो एहो जीवन गला ऊस टाम आम ही सी, गुरुनान का साभी ने साचदा होगा, सारे संसारतें के छफेरेया, अकालपुर्ख दे नाल जोड़ेया, ते अकालपुर्ख दे नाल जोड़न दे नाल-नाल सातगुरा ने आम लोका कि जेकर कोई तो आड़े सामने गल्त करदा पे आए ते ओदे खिलाफ तो आनो अवाज उठाउनी जाई दिया है तो इसे करके ही जदो बाबर हमला करदा है कतलोग आरत करदा है ते साथगुरू गुरू नानक सामने खड़ा होके उनना नू कह देन देने बाबर नू कह देन आम इंसान दे वास्ति गालनी है मेरी दी ही चलक गुरू नानक साहब दे जीवन दे वित्यो सामने मिल भी है तिर जदो अगे आप हम चल दे है गुरू अंगत साहब महाराजी दा समा ओंदा है के दो हमायू शेरशा सूरी दे कुलो हार के जदो उ दाड़ के मैदान दोड़ता जारे है खड़ू साहब दे पुलो लंगन लगता है ते रोकता है गुरू अंगत साहब दरशना वास्ति जान दागा जादा है जिते सादगुरू जियो ते कहें देने ना के बच्चे आदे नाल थेड़ एसी जा बुर्मुखी पड़ा आ पडा रहा थी उनान वेट कारदा है उड़ी एकता है कि शाद मेरे वाल देखके मेरा स्वागत करन के जा मिनों बड़े प्यार देना आल पलाओन के पर जदो सादगुरू जी देख दे तक नहीं होदे याल तो गुस्से देवेच आणके आपनी किर्पान ती मुठ जड़ी होदे उते हाथ पा देखके कह देनी जड़ा बादशा कह लेगे उदेखके नीगल कह देनी कि आम इनसान दी वासिदी गाल नहीं एक गुरुनान के साहिवती पर ही होई जुरूरत ही सी जड़ी उनना दी जोत दुजे जामेंदी मेंच आणके भी कहीं दी तो उनना तो बाद अकबर जड़ा भादशा सी जी ओधा सी बड़ा नेक इंसान तर्मित टर्मित तर्मित ठार्मी च्चिएला माड़ा बंदा सी पर जदो अकबर दी मौतं बाद अधों जहांगीर बैठत आई गती दे बादशा बंदाय तो ना नुपता है उदे करके ही उदे तार्मी कर करके ही इताहस दे विचों जानकर ही मिल दी है कि गुरू अरजन साही महराजी ने मी बचन कीता सी के असी शस्तर पकड़ने आपर शेमे जामे दे विच हारगो बेरूप दे विच आपा शस्तर हाथ विच पकड़ने आप अधे नाल जालम दी जड़िया उजड़ पटी जावेक जड़ी मेरी गुरू अरजन साही महराजी जान दे सी के आउणवाला समझ जड़ा उबड़ा प्यानक है तってる वास्ते त्यारी है कि गुरु हरगो बेयृं नाल साही महराजी ने बचन कर दे मेरी गुरु नानक साहे महराजी दे समेतों चल दी आ रही सी पर उ प्रैक्टिकल ताउरते सामने नहीं सी उसनों गुरु हरुको पेक साहे महराजी फिर अमली जामा पहनाओ देने ते ए खुकम सारे सेख कौम दे वेचे कहले जारी हो जानदा है के जेड़ा भी साथे जवाने चंगा शास्तर पेटरा करें मंगा गुरु साहता है ते रही सांकता पाके अकाल तक साहब दे सथापना हूं धिए अकाल भूंगा उसारे आजांदा है जंगी मश्का हुं दियाने तियारियां चल आरांब हो जानदियां जी फाजी तो मेरी दा सावान घटाए ना बहुत वदिया जी तुसे सड़ना विचार संजे कि तिब जेस्ट रिक्यनल पीरी गुरु नानक साहब जी तो शुरू उंदिया और लगातार चल रही है तो मीरी वी जेड़ी है पहला समय तो ही चल रही है जिमें उस समय जहांगीर ने हुकम की तासी केंदे कि कोई वी मनु और जेब जेड़ा है अपने समय देविच स्टेटमेंट जारी करदा है कि कोई भी मनुख अपने नाम नल सिंग नहीं लगाएगा ते गुरुगोवें सिंग माराज ने खाल साज के हारेक सिख दे नाम दे नल सिंग पके रूप वेची लगा दिता है तो मीरी और पीरी दि देतियां पर वाद चार जड़ा सी पीरीदा किता ते की कारण बढ़ें भी छेवें पाद्शा ने जड़ा सी अमले रूप परताक रूप जड़ा है वो मेरी पीरीदा साठे सामने रख्या तो एदे की कारण ने या क्यों रख्या एदे बारे तुसी विचार सागनल संजे करना ची हांजी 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 वीर जड़ों आपां इतिहास का पशोकर देख दे हैं ते शेवे पाथ्षा जी दे वेले जांगुरू अरजन देव जी महराजी दे शहादत तों बाद हला आत अंदरों ते बारों बेलकुल इस जोग बाण चुके सी के गुरू सहब सिखान नुशेश्टर तारी बाणन दा हुकम देंदे वैसे अपन जदो गुरू नानक देव जी दे समेच भी देखिए ते मीरी दा जा समें दे एहल कारां दा जुल्म ओधों वी चाल रहा सी पार सेख क्योंकि गुरू नानक सहब जी दा समा बिलकुल शरवाती समा सी ते जे किस नहीं थे जै कमजोर बंदेदे आतगे में चे शथैों पटवाँ पदाड़ों कई वार की उदा सामने वारा ताकत वाड़ाए जी देकड़ शेश्तर है वो अधी आरो टाकत नहीं है आना अंधरों मानसिक बल्वान नहीं हैं सामने वाड़ा उसक्दा नहाथ थावी शेश्टर तारीदे कोड़ों शेश्टर खोगे ते ओदे उतेटे उन्हीं खत्म करदवे गुरु नानक माहराज सचे पाच्छा जी ने सारे हलात वेके जुलम हो रहा सी राजे पाप कमारे सी शर्म तरम दो शाप खलोए कूड फिरे सिखानों अवेर करन दी कोशिश की थी के जीवया पातलती जाए सब हराम जेता किछ खाए ना कायरता वड़ा जीवन ना जीवो के जड़े जीवन दे विच कोई अंक नहीं या कोई गैरत नहीं पर ओ इनी मजबूती नहीं सी फिर लगातार पांच जामे साथ गुरु ने बानी दे परचार दे नार अपने बचना दे नार सिखानों एन मानसिक तौरते मजबूत कीता के जे समाते हलात बंदे ने एवाक्याई अगे जूजन दी हिमत रखन ऑश समें दी चाल दे नार गुरु अरजन देवंजी महराजी दी जदो शहादत तुं दियें ते गुरु अरजन देव जी वेखो शहादत कोई चोटी मोटी गलत है नहीं समें दे आप आई थे आसकारानू जदो पढ़दे यां गुरु नानक सहब दे समें करोडां सेख बढ़ चुके सान। तो सिखी वाद दयां वाद दयां गुरू अर्जन देव जी माराज जी दे समय ते देशां पर देशां चाथ बेयंत गुरुकार देशेख एथों ता कि ते आसकार लेख देने के हिंदोस्तान दा कोई वड़ा ते छोटा शेहर ऐसा नी सी जिते गुरु के सेख ना रही दे होन। जिनना दे एने पैरोकार ने जिनने एनने मनन वाले सेख ने ओ एड़ी वड़ी शक्षियत नो खतम करना वड़ी वड़ी गाल सी सारे पासे हाः कार माच गई ते हकूमत दी सोच की सी गुरू अर्जन देव जी नूँ शीद कर दियां जा नहीं करेगा कोई करोंबार नहीं निकड़ेगा गुरु अर्जन देव जी माहराजी दी शहादत होई वाक्य खौप वाला डरवाला महोल जरूर बढ़िया पर ओ एसी के जिम्यापके ने लोगा एन तत्ता हो चुकिया से गुरु अर्गोविन सहीव ने वेखिया के होन बेल आजय सहव दी शहादत नमरता दी शांती दी सैच दी Ti जो वाद कोई होर कीनक सेनक शील रहेगा ततित वीते बिठादेता उबद के ना के ढुशादा बंदा बरदास्ट कर सकता है ते जो उना ने जोल्म कीता है तो जोल्म होर भी कियो सकता है वो एक कवी ने लिखिया विये ना कि गुरू सहीव कहने लगे मेरी सदा को दबाना मुंकन है बदलते वक्त की रफतार काउन रोकेगा कि होन वकत बदलेगा होन असी वेखांगे ठीक है तुसी सानूते शीद कर देता पर जदों समा बदलेगा उधी रफतार दे सामने तवा कौन रोकन दी हमत कर दाए गुरू अरजन सहीव दी शहादत दे नाड एक ता बार वी जुलम दी इंतहा वड़ा महौल बन गया दुझा मैंटली ता उरते वी सिखांदा जड़ा जोश सी ओ एन सिखर ते पहुंच गया फिर गुरू हर गोविन सहीव सच्चे पाच्छा त दाखत ते बैठे उना आप मीरी ते पीरी दिया शिम्शीरा ता रण की तिया फिर सिखा नू हुकमना में जारी कीते के हुन जुलम दी इंतहाई हुन ओ जड़ी गुरू कर दी गालना मिठत नीवी नान का ए लोग उना लकीरान उटाप रहे ने जो तै मारन मुकिया ते न शेस्तर सजावो कमर कसा कर लेवो बनाई हमरी खुशी हो वै अधकाई माराज क्यान लगे होन अपनिया जवानिया पेट करो इदे पिछे वी कारण एसी के जेड़े लोक मीर लोक ताकत वाड़े लोक ए सोच के जुलम कर रहे ने के सानू रोकन वाड़ा ही कोई नहीं है अ असी ताकत पैदा की ती गई के ना सोचो के कोई रोकन वाड़ा नहीं है उन तवाड़े सामने तवाड़े जुलम नुठाल पॉण दे लई असी खड़ा दे पर जेड़ी सिखी दे वेच महराज ने पीरी दे नड़ एन मीरी बराबर ते लिया के खड़ी की ती वो थे ना जालम जरवानेया दे हाथ ऐक्री मीरी ताकत तलवार जल्म वदाओन दे लई पर गुरू साह्ग ने जड़ी मीरी ते शहस्तर तलवार दी ताकत दी दाख बक्षी ओ जलम नूठाल पॉण दे लई से एसे करके गुरू सह्भ ने नाड़ को जिस सिधात भी देते के किसे बिमार किसे रोगी ते नहीं चलना Bever सिखने वर नहीं करना तो घरडए सेरढ़ उत्तर चाने जोष्मन स्पाही जोगुंद ने अपनी शिम्शीर रोक कि उनु कहना पहला अपनी पागा अपने सेर्थे राक क्योंकि आसी जोलमनों खत्म करन दे ले आया किसे दी पाग पैरा चरोलन दे लेनी आए इवे को ताकत है पर फिर भी एक मर्यादा है किसे दे हथों शैस्तर देख जानदा है ते गुरू हर ग गोवन सहीव सचे पाच्छा जी दे समय एक ते बारों हलात ऐसे बाण गए सान के वाक्याई होन ओना जालमा दे विरोद खड़न दी जरूरत सी नहीं ते ओ जुलमन दिया सब हदा बनना टाप पर रह सान दूजे नंबर ते सेख भी होन एनने पर पेर हो चुके सान कौमा नू नमी जान देंदा है कौमा दे अंदर एक नमी अनर्जी पैदा करदा है वो दी परताक मिसाल है क्योंकि हाकूमत ने सोचिया सी गुरू अरजन सहीव दी शहादत होएगी सेख डर जानगे उनना नू यह निसी पता कि यह शहादत दे खून ने सिखा नू ऐसी अ पहुजा रखी गां कोई बदले दी पावना नहीं के फूजा राख लेंगा ते अपने जीवन चे चार जंगा लड़ियां ते गुरू अरजन सहीव दी शहादत तो करीबन वी बाई साल बाद उनना ने अपने पहली जांग लड़ियां वो जंग दा कारण भी ऐसे तरह बनेया सी हो कहें दे गुरू सहीव जदो शिकार खेड़न दे लई गए ते ओथे शिखा ने एक बाज पढ़ लिया वो बाज सी लहा और दे हाकम दा ते ओदो शिकार खेड़न दे ले मीर एहलकार लोक जान दे सान उनना ने कुछ कनून ब बाज लब्दयां लब्दयां ओशिखां दे कुड़ पहुंच गए कैन लगे जी साड़ा बाज है तो आड़ी ही मत कि दाओई पढ़न दी के गुरू माहराज कहन लगे पी देखो ठीक है तो आड़ा बाज है पर एक कनून बढ़ाया होया है तो आड़ी हाक मांदा के जिन देते बाज की जो मांग दे मिल जादा क्योंकि गुरू नानक दा कार्वे को गुरू तेग बादर सहीव प्यार देनल किश्मीरी पंड़ताए तरला कीता जी महाराज साड़ा तर मबचाओ अपना सेर तक कुर्बान कर दिता दूजियां दिकातर जी प्यार देनल कोई आव आज तिन से साव लेना गाल जे जुलम दिया फिर महाराज केंदे फिर नहीं हां जे प्यार देनार ते फिर तुसी जो मंगोगी आपा देन देन देली त्यार सो समुचे रूप दे विचा पाइदा कह सकते हैं कि गुरू हर गोबन सहीव जी दे समय सेख मान सिकता और ते भ गुरू हर गोबन सहीव ने दो तलवारां बदिया एक मीरी दी एक पीरी दी उना ने मीरी ते पीरी दिया तलवारा आप भी तारण की तिना ते सिखानू क्या के होड़ों वो शेश्तर ताड़ी तारी ते आऊ होड़ों में दाने जांग दे विचिवे कि ये जुलम करनव सिद्धा मकाबला करके बहुतन वातों डाजी बड़ी विदिया तुसी सदेनाल सांच पाई मीरी दे पीरी दा कारण वी यही सी के हर शीरी गुरू अर्जन साहम महराजी शीद्वियों जंदी है शहादत उन्दी है देशनू बचान लई कौम नू बचान दे लई साच दे खड़े हन इसलिए शहीदो जंदे ने कई वरी सडेते हास कर जेड़ा है उसनू चंदू देनाल या व्याद देनाल इनना सी जोड़ दिनने हा पर मूल कारण जेड़ा है वो सी पूल जानने हा या कई वरी सी शेर नहीं कर पान दे तो असल दे वेच गुरू गरंस है खड़ देगो यह सड़े मुताबक गुरू गरंसाब जिदे संपादना करो तो देश कौमन बचान देली जेड़ा सी गुरू अर्जन सही महराशी दून देहन फिर गुरू हर गोबिन सही महराशी स्टेटमेट देहन कमजोरी कौमी गुना है ते मैं तलवार एसले पैणनी है ते तुसी एसले फड़नी है ता जो जालम दी तलवार बंदो सके पुन उद्य दिवस गुर शस्त्र मंगावे रुमाल पूंज नेज अंग लगावे अपने रुमाल नल केंदे आप वी शस्त्रानों साफ कर देशन तो मीरी अते पीरी दे जेड़ेने कई कारण ने तो और जदू मीरी अते पीरी दोनों इकठे रूप देवेच पर तक रूप देवेच समने आ गई ते उस समय जेड़ा सी उस सिखांद जीवन कैसा हो गया की उना दे जीवन दे परबाव पया इस बारे ग्याने कुलदीप सेंग जी तुसी साडेनल विचार संची करने सी अजी एक पाई सत्य थे पाई बलवांड जी दिवार अपा रामकली रागते पढ़ देयां उत्थे उन्हाने एक बड़ी प्यारी गाल कई ये गुरु नानक साब देसे बांद बेचे केंदे जादो गुरु नानक साहराज कारतों चले ने साचदा हुका देंदे पाई ने उस टाम ते भी कोजे ऐसे लोग सी जिनना नू गुरु नानक साब देयां गल्ला चंग ये नहीं सी लग दिनने ना हो औरेयों गांग वहाई है दुनियाई अख है के के ओन आम लोग कहिं देने के ए गुरु नानक केडियां गल्ला करता है पर इनने की कर देता है ए कियो य कहीं से दुनियां नहीं सी जडी गल्ला किसे ने सॉनी ना होबे या देखी ना होबे ओ सुनाइज है ते बना हरान हो जाता शौक हो जाता है कि मिरु नानक सामने जदो एकला सूनाहीं संसार बदे सामने arm always आम लोग के वैसे हरान होएगा पावना मारे जुडे भी जडे विरुदी सी उनना ने ता फिर एभी कहा देता ना कि जी कोई आख है पूतना को कहा है बेता लाग कोई आख है आदमी नानक बेचारा गुरुनानक साहब नो भी उनने एहोजे शवद दिनाल संबोधन कीता मार लफज भी गुरुनानक साहब वासे यूस कीते गए सिमिलरली जदों गुरुहार को बेन साहिब महराज दोनों तलवारां पैन देने मेरी ते पीरितियां और जेडिते पावना वाले ने जिनना पूर्न विशवाश है गुरुदी ते उता जो गुरु साहब ने फुर्मान जां कहा लिए कि न्मी जी गाल उनना दे लए इसी कि की कार देता है कर देता है को फिर कम्पेरिजन का लगे लगे पाईले पांच गुरु साहब आना या पेले गुरु साब ताम पंगती कर दे सी बडे आराम देना रशानति देना रहंए सिक्षान उ आम लोकान उ सारै न सिखानों बंदगी करन दा सिम्रन दा उपदेश दिन दे सी पर गुरु हर गुबन साहब ने ता उल्टा जाए काम शुरू कर दूता है जिमें पाई साहब जी ने जादूनात सरकार दा जिकर कीता सी कि उनने किया कि गुरुनानक दा जड़ा पैदा कीता हुए तर मैं उ अपरी नजरवालें दी नजर दे वेच एक काम थोड़ा जया ओपरा सी उनना वास्ते नमा सी इस करके उनने गल्ला करने शुरू कर थी पाई गुरुदास ने उदा जिकर कीता जिया अपने हमारा जो कहीं दे तर मिशाल कर बहीदा एक तथान टिकाटिकाया पातशा कर आम अपने हमारा जिकरुदा जाना जाता है ठीकराती है आठ वेचंते ंनना जाते हैं कि आपने कुटे ना लादा है कि सिखण नाजए कर tenga शिक्रातीन चला जाता हैं कि अन दे शंकिया नुपाई गुर्दास जी ने बड़ी क्षांत डिए ने ना ते लीग्शम्छान वी हो वोदे दोवाले ना किकर, जिन्हों मेरे खाल बाबूल भी कहा देने, वोदे वाड कीती जांती है, बचाउन वास्ते, दूजी एक्जेम्पल देने कहें, सापल पेटे चननने भुहा, जन्दा, कुता जाग गया, चन्देन दोवाले सापल लिप्टे रहीं देने, चन्दन बड़ी कीमती है, लकड ते कारनों जन्दा लगा हुंदा है, जहां रखवाली वास्ते कारदे विचे कुता रख़ा हुंदा है, तांके कोई आन के करूँ चोरी ना करके लाए जागे, पाईस्ताब जी कहने बिल्कुल इसे तरहीं, गुरु हारकु बेंद साहिब ने आई शस्तर पहनने बड़े जरूरी ने, जेकर नहीं पहना पहनोंगे, ते फिर तो अपना ही नुकसान होएगा, जाबर जड़ा जालम है, तो होर ताकतवर होके तो अनु तबाएगा, तो अनु अपना गुलाब बना के रखेगा, तो कहियां दे मना दे विचे शंके गुर्दास जी ने दूर कीते, तो जेड़े पावना माले सी, फिर ओ गुरू कारदे नाल जोड़के, बड़े उत्शादे नाल, आपने चंगे शस्तर लाएगे आउदे ने, नौजमान जेड़े ने, आपना आप गुरू साहवत यागे पेटा कारदे ने, ते मांग की र जावा उनना मरजीवने आने, गुरू साहवते कुल दूजी मांगी कोई ने कीती, तो एदा मी कहा लगिये, के हो साकता सी, गुरू अरजन साहम महा राजी दी शहादतों बाद, असरता होया सिखा दे मना दे उते, जदों में किसे गुरू साहवता समा, जड़ा प्राबप पर जड़ू अरजन साहव महराज शहीद हों दे ने, ओ मायूसी आई उनना दे अंदर, तो जे गुरू हारगो बंद साहवता सुचजी अगवाई ना कर दे ते हो साकता कि सेख जड़े सीना, ओ मायूस हो की रह जाना, पर गुरू हारगो बंद साहवने समें दी नजाकत न तो समझ दे हो या, पीरी नाल मीरी नू परगट करके उना दे अंदर एक नमी जान फूग दिती, एक उत्षाव पैदा हो गया, नौजमाना दे अंदर, सिखां दे अंदर, ओवडी गिनती ते वेच, अकाल तक साह दे सामने आने के आपने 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 कुरू पाउज जेड़ी है ना, गुरुहार गुबिन साहिं महाराजी दे कोले कि इकठी हो, तो पाउज जी में पाई साभ जी ने बड़ी डिटेल दे ना चानना पाया, कि उस पाउज नो इकठेया करन दा मनतव बदला लैना नहीं सी, सगों जालम नो एदसना, कि जेकर तू जालम दा मुपान के दासे दिता कि गुरु नाणक दा कार केवल पीर ही पैदा नी करता, इसे शिपाई भी पैदा कीते जान देने, पैदा फुन्दे रहनेंगे, अगे भी गुरु साहब आना ने, गुरु हार कृशन साहब महाराज, गुरु हार राय जी, गुरु हार कृ इस शस्तर नो शेख दे जीवन दा एक अटोट आंग बना देने, कि सेख ने इस शस्तर हमेशा आपने नाल रखना ही रखना है, यह तो इसनों मुआपी नहीं दिती जा सकनी, इस शुरू कर देनाल एक नमी जिंदगी नो महसूस करना शुरू कर देने, इक उनना वासे नमी चीज सी शस्तर पकड़के मैदाने जांग देना, उनना ने एक्सपीरियंस कीता, गुरू सावधी किरपा देनाल फिर बढ़ियां चड़ दियां कलांते विच उनना ने जाना अराम कीता जी, हाँ जी. शस्तर दी लोड नहीं है, या आज जेड़ी हो मेरी दे कंसेप्ट दी जरूरत नहीं है, तो इस बारे ग्यानी पुरुत्तर पाल सिंग जी, तुसी साड़ना विचार संजे करो, विकी मेरी एते पीरी सिरफ उस समय दी जरूरत सी, या हमेशा दे लई, इस समाज दी, इस द हमेशा दे पके हैं, वैसे भी आपा कहने हैं के गुरु सहब दा जड़ा जड़ा जगो जग अटालस सिधा आता है, गुरु भी है जदो आज दे समेदे वेच भी आपा देखते हैं, ते देखो, आज दे टैम्ट की है, ताकत हर देश दे कोड़ा हर देश नो अपनी देखन दी जरूरत है फौजा रखेंगा हो यान, हाला के हर कोई कहनदा है, डिफेंस दे लई है, पर ओही लोग अटेक भी कर देने हैं, गुरु सहब ने मीरी ते पीरी दा जड़ा सिधा आते ता सान ओधी मतलो बरीकी नो समझना पवेगा के उपी है, ओधी देखो, मीरी दे उपर पीरी दा कुंडा है, के जड़ी ताकत है, ओधी अगवाई तर्म करें, जे फाउजा है, शेस्तर है, पता हुवे के आपां ए जड़े शेस्तर ने ए फाउजा दी वर्तों कि में करनी है, आपां आज दे समय चे बिशाक कहनवाड़े कह देने जी कोई जरूरत नह करनी है पर जे आपां इना वाडे लेवल ते देखियें तेके में जेड़े वड़े देश ने ओचोटे देशां दे उपर अटायक करतें कि में कमजोर देशां देख़ ने उपर अटायक करके उना नो मारे जांदा तबाह कितां जांदा बिलुकुल किन या ए इंग्जैम् दिन दबान दी कोशिश कर दाए पर जे सामने वाड़े कोड़ ताकत है फिर ओदे नड़ कोई जल्दी तरीके जल्दी करके कोई इस तरह दा विहार नहीं कर दाए क्योंकि पता है सामने ताकत है जो पिछले दिना दे विचा सोशिल मीडिया ते एक बहुत वदिया विचार साब जल्दे करें कि आप टेबल दे और दर तकत वाले ताहीड सभील टॉक दे विच्ट साथी तकत हैं जाएगी जेर अपर पर भक सो आज नहीं है और सारे पास सब्सक्राइब बना के वरते जा रहे हुं मारत प्रकंगे नहीं थाक्त तक कर नहीं दिक पैसे करके गरीब दे उपर जुलम पहला नाड़ो बाद चुके ने कोई काटे नहीं है तो इस करके गुरू सहीव ने जड़ा मीरी ते पीरी दा साथ सांजा सिदा आते दिता हुदी आज भी ओनी जरूरत है जिनी पोदों जरूरत सी आज भी असी अपने निजी तौरते वेखे सेखने बाणी पढ़नी है तरम दे पूरी तरह तार नी बढ़ना है पर नाल दी नाल शेष्टर तारी भी होना है उपामे सेल्फ डिफेंस दे लई होवे उपामे किसे जगाते गुरू का से कोई जुलम वेखे ते से जुलम दे विरूरत जुरूरी नहीं कि तुसी हर जगाते शेष्टर सब्सक्राइब करके त्यान देंदे हैं सो ए जिन्नी ओदों जरूरत सी मीरी ते पीरी दे कठे रूप दे वेचे वह नहीं आज भी जरूरत है गुरू गोविन सिंग महाराज सचे पात्षा जी जदो बादशा बहादर्शान उमेड़े से देखो पीरी दी लोड कदों पहिंदी है मीरी दी लोड ताकत दी लोड़ा पा गुरू कार दे वेचे वेकिये जदो प्यार देन अलगाल नहीं सुनी जांदी गुरू सेब ने ब दमांगा सजा दमांगा सजा पर उन्हें सजा नहीं देती फिर गुरू महाराज नू बाबे बंदे बहादर नू पे जणा प्याके होंड जदो प्यार देनल तुसी नहीं सोन रहे हों फिर दे सानू शेस्टर बरतना ही पैना ताकत वर्द नहीं पैनी है फिर असी अपने तौरते ने बेड़े करल नमागे शर बाबाबंदा बहादर जी गए उना ने वजीर खान वी खतम कीता सरहांट है तीर दी एट ठीन अलेट भी खड़काई आपा यह कह दिए कि नहीं होन पीरी दी लोड नहीं बाणी चाड़ दिये नहीं जे संपूर्ण शक्षियत बनानी है उदे लही पगती शक्ती मीरी पीरी संत स्पाही ए दोमें चीजां एकठियां करके आज भी चलन दी ओनी जरूरत है जिन्नी पहला लोड से बहुत वधिया पवित्रपाल जी बड़े सोने सब्दान दिनल बहुत वधिया तुसी संवसमझाया असल दिवेचं समाखतम हो रहा है निते आज ते मनें अद्दा कार रहा सी वह समाः ज़रा अद्दा पूना कंटा है जाधा होना चाहिए था सी बहुत वधिया तुसी दोन करतार कोश्ची वाइगरी जी का खालसा वाइगरी जी की फटे मास्टर जी एंग ज्यानी जी अज दी टॉपिक जडी बहुत वदियासी मनू ता एंग दासी के मैं कोई हिस्ट्री लेसन सोन रहें है तो अदा हित्यास तुसी इनने शटी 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 इंगा इत्यास किया दस अधिफ थारी जी फिसरी आओ था समया कै मेरी की ना दा है अलशो तुसे शक्ति लए भक्ति कही शक्ति भी चाहिप झायिए भक्ति वी चाहिए लहां कि हमेशा किम दाम सबढ़े जोडे है ते शटी वी चाहिए ज्स्सां करने अपने अपनों बचौन वास्ते पर येस जत्रा तुसी कैसी ओस्टाइम थे और ना नू शास्तर वर्तने पैस गे पर अज दे महौल देवेचे मेरे ख्याल चाहिए अपा नू शास्तर चुकने नी चाहिए अपा प्यार नाल भी समझा सदें जड़े जुल्म कर दे है कि एक आम नहीं करना चाहिए था ते मेरी पीरी दे नाल अपनी जिन्दगी कितरा अपा चला सदे मनू गयानिक बुल्दीप सिंग जी दी स्टोरी बहुत चंगी लगी कि अपनी जड़ी जिन्दगी है वो कितरा बैलन्स विच रहना है लग जतरा एक नदी नाल दो खिनारे चाहिए न उतरा अपनी जिन्दगी बैलन्स चे एक दो एक मेरी एंड पीरी भी चाहिए थी यह जी जिन्दगी दे विच अपा मेरी पीरी जदों यूज कर दी आपा अजे पिछले हप्ते हैं असी मेरे क्यालची सांतिस्पाइडी ट पीरी दा मतलब की हुंगा या मैं अज गूगल किता सी मेरी पीरी बारे ते मनु एवी पता लगा कि ओ जड़े अपने दो करपान है खंडे दे नाल ओ एक मेरी एन एक पीरी है इस अच्छा है ग्यानी जी ठीक है ना हाँ जी बिलकुल जा हाँ ते ओवी बहुत को शाज्य एचली सिखन नू मिलियाए ते बहुत वदिया नाल तुसी एनना दी आर्थ समझाये सानू ते मनु ता आज टॉपिक बहुती वदिया लगाई मेरे वास्ते आज वाला टॉपिक जड़ा एक आई ओपना सिगा के कित्र अपनी तागतनू वार्त सदेया ते केत्रा हमेशा अपना वाइगरुदे नाल जोड़के वी रहना है ते हम कारवेच्च कदे वनी ओना बहुती वदियासी और मनू लास्ते मनू पवितर ग्यानी पवितर दी बहुत चंगया लगा के मारे बंदे दा कोई नी सुन्दा पर पर जिरा तागत वाला होदे वल हमेशा सारे सर्चोक के उठके उनू बेंदे है ते बहुती वधियासी आज वाला टॉपिक थैंक यू वेरी मुच मास्ते जी थैंक यू वेरी मुच करतार कोड़ जी वेरी ब्यूटिफुली यू एक्स्प्लें और यू शेय और पॉंट प्रिफुली यू जी वेरी मुच पर यू थैंक यू वेरी मुच पर यू पर यू नू रिखेश्ट यू वाइव जी वालों सारी संगत दा बहुत बहुत तन्वाद कर देहां जो हमेशा अपने कीमती समा कटके संवाद ना जोडे रंदे मेरी पीरी दा आजे समवाद लई दो ग्यानी जी हाजर हन ते जो मैं वी सुनिया मैंनो वी सारे प्रशना दे उत्तर बहुत शपष्ट त्रिके ना समझाए गए ते बहुत कुछ सिखन नू मिले आजे ग्यानी जी पवित्तर पाल सिंग जी दा तै दिलों तन्वाद कर देहां जिनना ने साथी बेंती नू हमेशा परवान कर देहां उनना दे खासा तरमक सबादी कमेटी दावी बहुत तन्वाद कर देहां ग्यानी कुलदीप सिंग जी वेर का दावी असी बहुत बहुत तन्वाद कर देहां अते कातूं गुर्द्वारा साहिब जी कमिटी दावी असी बहुत शुकर गजार हां जो हमेशा ग्यानी जी नू हिसा लेन दी इसाज़त होते हैं इस मुझे कारज्ज नू सफल बनावण विच साधे सिखी लेक्शर सरदार सत्यविंदर सिंग जी ने बहुत बढ़ा योगदान पाया अते इस सन्वादी त्यारी कित्ती सत्यविंदर सिंग जी असी तो अदा बहुत बहुत तन्वाद कर देहां सदे नवे लेक्चरर चड़त सिंग्धा वी असी बहुत बहुत तनवाद का देहां जिनने वी योग दन पाया है वाई गुरुजी का खर्सा वाई गुरुजी की पते जी सब्सक्राइब कोशिश कोई पायदा नहीं सी हो सकता जे समूस अंगत जोइन ना कर दी ते बहुत वदिया लगया तुसी सारे ने अपना कीमती समा कर दिया ते अपना सारे ने विचार किती और समझन दी कोशिश किती सब्सक्राइब सारे नाल ही सिर्फ छोटी जी बेंती है सड़े इन-पर्सन और ओनलान लेक्चर चल रहे हैं वेनस टे इवनिंग इंग्लिश दे विच लेक्चर होंदा है अभरी वेनस टे इवनिग एवनिग 7 पिम And every Friday evening 7 p.m. both are online lectures and we are running two in-person lectures as well. Every Wednesday and every Saturday morning 11 a.m. Wednesday जेड़ा है वो सेंटर सिख गुर्दवारा साहब दे विच और Saturday जेड़ा है वो सिख सेंटर दे विच जेड़ा है वो in-person lecture होंदा है. So, बुद्धवार अते शुकरवार शाम नू सत्वजे ऑनलाइन और बुद्धवार अते शनिवार स्वेरे ग्यारां जेड़ा है जेड़े नो in-person lectures चल रहे ने एस तुलावा गुर्मुखी अते बुली दे और सोजी दे प्रोग्राम बच्चेयां ले भी चल रहे हम जेदे बच्चानू पंजाबी ते सिक कल्च्छर देना जोड़ा जांदा है, so for more information, you can email or you can contact us. So, thank you very much once again to everyone. Now you all can unmute and we all can say Guru Fateh together. Thank you everyone once again.